हेड़ आज की वीडियो में आपको स्पोर्स डेटा चैलेंज की एश्टा टाइम की लाब को सोलिशन प्रॉइट करूँगा जो 90 प्लस 4 मिनट वाली है क्योंकि पिछले हॉलिडे चैलेंज में इसी बटको लाब में लोगों को यातर प्रॉब्लम आई थी तो इस बटको चारवे तक आपके पास आ जाएंगे फिर आपको ठीक लगे तो आप कर सकते हैं बड़ी जो लास्ट रही लाब है इसको जल्दी से कर लेना इस पर क्लिक करते हैं सारे स्वल्यूशन डिस्क्रिप्स बोक्स मिल जाएंगे उससे जरूरू चकाउट कर लेना तो लाब को लाब में कम्लीट करना है जैसे मैं करना हूं ऐसे कर लेना पहले आपको ए क्लाउड रिसोर्स कनेक्शन बनाना है जिसका नेम होगा माई डेटासेट तीसरा एक रिमोट फंसन क्रेट करना है यूस रीजन में जिसका नेम होगा रिमोट फंसन ठीक है तो इसके लिए मैंने यह command लिखे रखा है create function जिसका name है remote function जैसे इनों ने बताया है तो third task के लिए हम लोग command का इस्तिमाल करेंगे fourth में इस वाले code को add करना है cloud function में और cloud function को redeploy करना है और fifth वाले में बस wait करना है cloud function जैसे आपका redeploy हो जाएगा आपका काम हो जाएगा password copy करना open go cloud console पर click करना पहले से जो account होते हैं इनको remove कर दिया करूँ ठीक है enter करना paste करना इसको accept कर लेना अब क्या करना इसको समझते हैं पहले वाले में name होगा my connection इसको copy करना ठीक है और इसको agree करके agreement continue कर देना अब हम लोग open करेंगे big query को then इस पर click करना इसको done कर देना अब add data पर जाना अब यहाँ पर connection to external data sources पर click करेंगे connection type में last रोले को select करना ठीक है cloud resource वाला और जो name है जो copy किया उसको paste करना ये काम हो गया create connection पर click करना पहला task complete second task है my dataset करके एक dataset create करना है तो इस name को copy करन my dataset वाले full stop को copy मत करना ध्यान से copy करना ठीक है ये काम हो गया अब यहाँ पर तीन dots पर click करना create dataset पर जाना name को यहाँ पर paste करना इस तरह और create dataset पर click करना second task भी complete हो गया third में क्या करना है US region में remote function with the above dataset तो इसके लिए आपको पहले cloud resource connection भी बनाना पड़ेगा वो कैसे उसके लिए मैंने एक name लिखके यहाँ पर रखा है my function अब इस्तिमाल कर सकते हैं ठीक है तो इसको copy करना कोई और name change कर सकते हो बहुतना ध्यान रखना जो भी name यहाँ रखना य यह सब हो गया आप क्या करना है यहाँ पर search करना cloud function then इस पर click करना और यह जो command में आपको दिया है इसमें कुछ changes करने क्या changes करने end point आपको लगाना होगा अपने cloud function का वो कहां से मिलेगा यह open हो गया यहाँ पर remote add पर click करना उसके बाद trigger पर जाना फिर यह जो trigger URL है इसको copy कर रीजन मेरे में US West 1 है आपके में कुछ और होगा और यहाँ पर आना codes को रहने देना और यहाँ codes तक remove कर देना फिर जो copy किया उसको paste करना फिर पूरे command को copy कर लेना फिर यहाँ पर आना अब हम लोग वापस चलेंगे BigQuery में और इस पर को query को इस पर कमांड को run कराएंगे यहा आप remote add पर click करना फिर यहाँ पर इस function को edit करेंगे जो मैंने आपको होता है था उसको redeploy करने कले यहाँ पर edit button पर click करना उसके बाद यह code मैंने आपको दिया है इस वाले को यहाँ से copy करना फिर यहाँ पर nest पर click करना और यहाँ पर यही सब कुछ रहेगा को change आपको नहीं कर रहा था बट लास्ट में जब आप end day में आते हैं जब challenge खतम होने वाला होता है तो traffic के चक्कर में चीज़े काम नहीं करती काफी बार आप जैसे create हो जाएगा चुक मैं focus करते हैं लाव अपनी complete हो जाई होगा अगर को doubt हो तो करने के पूछ लेना इसके बाद मैं आपको first lap क solution provide करूँगा इस पर को channel पे और second channel पे complete solution चालना आप बचीए बहुत ही simple है वो उनका solutions provide कर दूँगा इसको redeploy होने में यार दो से तीन में लगते हैं यह हो गया है आप देख सकते हैं अब यहाँ पर आना इसको चक्क मैं focus करा लेना यह हो रहा है अभी हो गया तो यही अपन time complete कर लिया है और यहाँ पर भी सारे solutions साम तक आप तक पहुँच जाएंगे बस इतनी request है कि 20k तक पहुचा दो thank you so much तो चलो वीडियो क्राप आप करते हैं चैनल पे नय होना चैनल सब्सक्राइब करना इस वीडियो क्लाइक करना मिलते हैं असी ने स्वीडियो में तब तक के लिए चल दे